Hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं class 9th का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है the snake and the mirror. तो ये जो कहानी है ये काफ़ी ज़्यादा फ़नी होने वाली है। तो इस कहानी को स्टार्ट करने से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और ग्राफ थोड़ा नीचे जा रहा है, तो मेरी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो आप प्लीज़ इसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इस कहानी में तीन कैरेक्टर होते हैं, डॉक्टर, snake और मिरर। तो जो डॉक्टर होता है वो कुछ लोगों को अपनी एक स्टोरी बताना स्टार्ट कर देता है जो कि उसके पास बैठे होते हैं। ये स्टोरी तब की होती है जब गर्मी का टाइम होता है और जो डॉक्टर होता है वो अपनी रेजिडेंस की तरफ जा रहा होता है। उस टाइम पे उसके घर पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती, तो वो क्या करता है कि वो एक लैंप को जला लेता है अपने घर पे, और उसका जो घर है वो यार्ड के पास होता है, तो वो अपनी खिड़कियाँ खोल लेता है ताकि वहाँ से थोड़ी हवा आ सके, क्योंकि गर्मी का टाइम होता है तो उसे काफ़ी गर्मी लग रही होती है। तो इसके बाद जो हमारा डॉक्टर है उसे कुछ आवाज़ें आ रही होती है पीछे से, लेकिन वैसी आवाज़ें उसे अक्सर आती थी क्योंकि उसके घर पे काफ़ी सारे चूहे थे, तो उसे यही लगा कि ये एक चूहे की आवाज़ होगी। तो ये करते करते जो डॉक्टर है उसकी नज़र मिरर पे पड़ती है। तो जैसे हम लोगों को पता है, हम लोगों को आदत होती है जब भी हम मिरर को देखते हैं तो हम अपने बाल संवारना स्टार्ट कर देते हैं, हम अपने आप को देखना स्टार्ट कर देते हैं, हम अपने फेस को देखते हैं, हम अपने गालों को छूते हैं, हम लोग देखते हैं कि हम कितने ब्यूटीफुल हैं और हम में क्या-क्या कमी है। तो डॉक्टर भी सेम चीज़ कर रहा था। जो डॉक्टर होता है वो मिरर में देखते देखते ये सोचता है कि क्यों ना मैं अब एक मुस्टैश उगा लूँ, एक अच्छी सी मूंछ, और मैं अब हमेशा स्माइल करता रहूँगा, क्योंकि स्माइल करते टाइम मैं काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट लगता हूँ। और मुझे लगता है कि मुझे अब शादी भी कर लेनी चाहिए क्योंकि मेरी शादी की एज हो गई है और मैं एक बैचलर हूँ। और डॉक्टर फिर ये भी सोचता है कि मुझे किस तरीके की वाइफ चाहिए। डॉक्टर सोचता है कि मुझे एक वाइफ चाहिए जो कि थोड़ी सी मोटी हो और रिच हो और डॉक्टर भी हो, और उसके फैट होने का एक रीज़न भी है जो कि काफ़ी फ़नी है। डॉक्टर कहता है कि अगर वो फैट होगी तो मेरे कुछ गलती करने पे वो मेरे पीछे नहीं भाग पाएगी। तो इसके बाद जो डॉक्टर है जब ये सारी बातें सोच रहा होता है मिरर में देखकर, तो उसे पीछे से एक आवाज़ आती है कुछ गिरने की, कुछ रबर जैसा गिरने की, और with in a second doctor को ये रियलाइज़ होता है कि उसके शोल्डर पर एक snake आकर बैठा हुआ है। तो जो डॉक्टर है उसकी बॉडी बिल्कुल ही नम हो जाती है, डॉक्टर बिल्कुल हिल नहीं पाता, वो कुछ भी नहीं कर पाता, उसे बिल्कुल भी साउंड निकालने की हिम्मत ही नहीं होती। वो बस यही सोच रहा होता है अगर इसने मुझे काट लिया तो मैं क्या करूँगा, अगर ये मेरा आखिरी दिन हुआ तो मैं क्या करूँगा। तो इसके बाद जो snake है वो धीरे-धीरे डॉक्टर के लैब पर आकर बैठ जाता है और डॉक्टर के बिल्कुल ही सामने आकर अपना फन फैलाकर बैठ जाता है। और जो डॉक्टर होता है उससे वो बिल्कुल 4 इंच की दूरी पर होता है। तो जो डॉक्टर होता है वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है, उसके पसीने छूट रहे होते हैं।
और वो हिल नहीं पाता बिल्कुल भी। तो थोड़ी देर के बाद जो snake है वो डॉक्टर के पैरों के थ्रू नीचे उतरता है और जाता है एक टेबल के ऊपर और, और टेबल के ऊपर चढ़ के वो भी मिरर की तरफ देखना स्टार्ट कर देता है। तो डॉक्टर सोचना स्टार्ट कर देता है कि हो सकता है कि ये भी यही सोच रहा हो कि क्यों ना मैं एक मुस्टैच उगा लूँ, मैं भी ऐसे ही थोड़ा स्मार्ट बन के घूमा करूँ। तो ये सब डॉक्टर सोच रहा होता है snake के बारे में। तो इसके बाद जैसे ही डॉक्टर को मौका मिलता है कि snake वहाँ मिरर में देख रहा होता है, डॉक्टर छुपके से घर से बाहर निकल जाता है और वो इतनी तेज़ी से भागता है, इतनी तेज़ी से भागता है कि वो पीछे मुड़ के देखता ही नहीं और वो सीधा रुकता है अपने फ्रेंड के घर पे। उसके फ्रेंड के घर पे जाने के बाद वो अपनी बॉडी पे ऑयल लगाता है, वो नहाता धोता है और फिर इसके बाद अपने फ्रेंड को बोलता है कि तुम घर मेरे घर पे जाकर मेरा थोड़ा सामान वहाँ पर ले आओ। तो जब वो उसका फ्रेंड वहाँ पर पहुँचता है तो वहाँ पर कुछ भी नहीं बचा होता क्योंकि उसके घर पे चोरी हो चुकी होती है। लेकिन जो चोर होता है वो भी उसका मजाक उड़ाने के लिए एक गंदी वेस्ट छोड़ देता है वहाँ पर। तो डॉक्टर बोलता है कि आखिर उसने ये भी क्यों छोड़ी, ये भी ले जाता, वो इसे भी धो धाकर पहन लेता। तो ये इंसिडेंट सुनाने के बाद डॉक्टर पूछता है कि क्या आप लोगों के साथ ऐसा कोई इंसिडेंस हुआ है जिन लोगों को ये इंसिडेंस वो सुना रहा होता है। तो वो लोग कहते हैं कि कि नहीं, हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन फिर वो कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं। वो पूछते हैं कि डॉक्टर क्या आपकी वाइफ फैट है? तो फिर डॉक्टर बोलता है कि नहीं नहीं, मेरी वाइफ बिल्कुल पतली सी है, शायद भगवान को यही मंजूर था। और दूसरा बंदा पूछता है कि क्या आपको वो snake वापसी दिखा? तो वो डॉक्टर बोलता है नहीं, मुझे वो snake आखिरी बार तभी दिखा था। तो ये थी इस कहानी की समरी। इस तरीके की और समरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.